Hello everyone, welcome to Vediphile. तो आज हम बात करेंगे बच्चों some important compounds of carbon and silicon. Carbon और सिलिकॉन के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के बारे में बात करेंगे। अब तक हमने क्या पढ़ा है बच्चों? Allotrope of carbon, carbon family के फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज, सब कुछ हम कवर कर चुके हैं। आज हम पढ़ रहे हैं इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स ऑफ कार्बन और सिलिकॉन। तो सबसे पहले अगर मैं कार्बन की बात करूं तो कार्बन के हमने पढ़े थे बच्चों ऑक्साइड्स। कौन कौन से ऑक्साइड पढ़े थे? एक पढ़ा था हमने कार्बन मोनोऑक्साइड और एक पढ़ा था हमने बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड। बात क्लियर है? तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कार्बन मोनोऑक्साइड की। किसकी बात करते हैं बच्चों? कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करते हैं। In the complete combustion of carbon react with oxygen और air and form carbon monoxide. क्या बोला मैंने बच्चों? अगर इनकम्प्लीट कंबशन होता है किसका? कार्बन का, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाने पर, तो हमें कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिखता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कार्बन की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ कराता हूं और हीट करता हूं हल्का सा, तो मुझे क्या मिलता है? दो मॉलिक्यूल कार्बन मोनोऑक्साइड के मिल जाते हैं बच्चों। बात क्लियर है? For the preparation of pure carbon monoxide formic acid is dehydrated with concentrate H2SO4 at 373 kelvin temperature. क्या बोला मैंने बच्चों? अगर फॉर्मिक एसिड को क्या कर दिया जाए बच्चों, फॉर्मिक एसिड को डिहाइड्रेटेड कर दिया जाए, that means उसके अंदर से वाटर मॉलिक्यूल को बाहर निकाल दिया जाए, तो हमें कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा। जैसे HCOOH, ये क्या है मेरा? ये फॉर्मिक एसिड है। अगर इसकी रिएक्शन बच्चों H2SO4 के साथ करा दें, किस टेम्परेचर पर? 373 केल्विन टेम्परेचर पे, तो मुझे H2O और CO बाहर निकलते हुए दिख जाएंगे, कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा बच्चों। बात क्लियर है? समझ में आया बच्चों यहां तक? And for the commercial preparation of carbon monoxide the steam is react with hot and form CO and H2। क्या बोला मैंने बच्चों? कमर्शियल कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं हम कार्बन मोनोऑक्साइड को? जो स्टीम होती है बच्चों उसकी रिएक्शन हम अगर हॉट कोक के साथ करवा दें तो हमें क्या मिल जाएगा? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस वहां से बाहर निकलते हुए दिख जाएगी। अगर मैं रिएक्शन की बात करूं तो कार्बन सॉलिड जो होगा मेरा, उसकी रिएक्शन अगर मैंने स्टीम के साथ करा दी या मैं कह दूं H2O gas के साथ करा दी, किस टेम्परेचर पर? 473 से लेके 1273 केल्विन टेम्परेचर पर अगर मैंने इसको हीट कर दिया तो मुझे कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा और H2 gas बाहर निकल जाएगी। और जो ये बच्चों कार्बन मोनोऑक्साइड और H2 gas का मिक्सचर बना है, इसे कहा जाता है बच्चों वाटर गैस। क्या कहा जाता है बच्चों? इसे कहा जाता है water gas. The mixture of CO and H2 is known as water gas और सिंथेटिक गैस और सिन गैस। और क्या बोल सकते हैं बच्चों? और सिन गैस भी बोलते हैं इसको शॉर्ट में। बात क्लियर है? When air is used instead of steam, अगर स्टीम के साथ रिएक्शन ना करा के बच्चों हम क्या लेते हैं, अगर एयर लेते हैं कार्बन के साथ तो हमें कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ N2 gas बाहर निकलती हुई दिखती है।
N2 molecule बाहर निकलता हुआ दिखता है। और इस मिक्सचर को क्या बोलते हैं बच्चों? इस मिक्सचर को बोलते हैं हम प्रोड्यूसर गैस। क्या बोलते हैं बच्चों? इस मिक्सचर को बोलते हैं प्रोड्यूसर गैस। फॉर एग्जांपल, अगर कार्बन की रिएक्शन अगर हमने O2 के साथ कराई है और ऑक्सीजन एयर में क्या होता है बच्चों, एयर के साथ कराई है, that means वहां ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होगा, वहां नाइट्रोजन भी प्रेजेंट होगा, और अगर उसको हम हीट करते हैं थोड़ा तो हमें क्या मिलेगा, हमें कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा और N2 gas भी बाहर निकल जाएगी। और इस मिक्सचर को हम क्या बोलते हैं बच्चों, CO और N2 के मिक्सचर को, इसको हम बोलते हैं बच्चों प्रोड्यूसर गैस बोलते हैं। बात क्लियर है बच्चों यहां तक? If we talk about water gas and producer gas, they are very important industrial fuels. जो वाटर गैस है बच्चों और जो प्रोड्यूसर गैस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल फ्यूल्स हैं। क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल फ्यूल्स है। बात क्लियर है यहां तक? Carbon monoxide in water gas और producer gas can undergo further combustion forming carbon dioxide with the liberation of heat. अगर कार्बन मोनोऑक्साइड को फर्दर ऑक्सीजन एयर की प्रेजेंस दे दी जाए, ऑक्सीजन की प्रेजेंस दे दी जाए, तो वो CO2 के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और कुछ एनर्जी रिमूव कर देगा वहां से। बात क्लियर है बच्चों? अगर मैं कार्बन मोनोऑक्साइड की फिजिकल स्टेट की बात करूं तो वो एक कलरलेस गैस होती है बच्चों, कलरलेस गैस होती है, ऑडियोरलेस गैस होती है और ऑलमोस्ट वाटर के अंदर इनसॉल्युबल गैस होती है बच्चों। बात क्लियर है? और जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है मेरा बच्चों, वो क्या होता है? वो पॉइजनस होता है। कैसा होता है? पॉइजनस होता है वो। बात क्लियर है? Carbon monoxide is a powerful reducing agent. क्या होता है बच्चों? बहुत पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट होता है मेरा कार्बन मोनोऑक्साइड। बात क्लियर है? And reduces almost all the metal oxide, और जितने भी मेटल ऑक्साइड होते हैं ऑलमोस्ट सभी को रिड्यूस कर देता है। बात क्लियर है? किसको रिड्यूस करता है? सभी को रिड्यूस कर देता है, other than those of the alkali metal और Alkaline Earth Metal. जो एल्कली मेटल और Alkaline Earth Metal के जो ऑक्साइड होते हैं उनको रिड्यूस नहीं कर पाता है, बट उसके अलावा जितने भी हैं बाकी सबको क्या कर देता है? रिड्यूस कर देता है। बात क्लियर है? This property of carbon monoxide is used in the extraction of many metals from their oxide ores. क्या बोला मैंने बच्चों? मैंने ये बोला कि यही मेथड यूज किया जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड का, कि वो मेटल ऑक्साइड के अंदर से मेटल का एक्सट्रैक्शन के लिए क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल Fe2O3, अगर इसके रिएक्शन मैंने कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ करा दी तो मुझे क्या देखने को मिल रहा है बच्चों? मुझे देखने को मिल रहा है कि Fe मिल चुका है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल गई है। That means Fe2O3 में से उसने एक मेटल को एक्सट्रैक्ट कर दिया है, सेपरेट कर दिया है वहां से। बात क्लियर है? इसी तरह अगर मैं जिंक ऑक्साइड की बात करूं, उसकी रिएक्शन CO के साथ करा दूं तो वहां क्या हो जाएगा बच्चों? वहां भी CO2 बाहर निकल जाएगी और जिंक मेटल वहां से क्या हो जाएगा? एक्सट्रैक्ट हो जाएगा बच्चों। बात क्लियर है यहां तक? In CO molecule there are one sigma and two pi bond. अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं बच्चों तो स्ट्रक्चर में आप क्या देख पा रहे हैं, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में एक सिग्मा बॉन्ड है बच्चों और दो क्या है, दो पाई बॉन्ड मेरे पास प्रेजेंट है यहां पर। बात क्लियर है बच्चों? और कार्बन के ऊपर क्या है बच्चों, कार्बन के ऊपर एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट है। बात क्लियर है?
Because of the presence of lone pair on carbon, carbon monoxide molecule act as a donor and react with certain metal when heated to form metal carbonyl. Carbon के ऊपर लोन पेयर होने की वजह से बच्चों ये एक डोनर की तरह बिहेव करते हैं। किसकी तरह? इलेक्ट्रॉन डोनर की तरह बिहेव करते हैं और मेटल्स के साथ रिएक्शन करके मेटल कार्बोनाइल का फॉर्मेशन करते हैं बच्चों। किसका फॉर्मेशन करते हैं? मेटल कार्बोनाइल का फॉर्मेशन करते हैं। The highly poisonous nature of CO arises because of its ability to form complex with haemoglobin. क्या बोला हमने बच्चों? जो सीओ पॉइजनस होता है, हमने बोला था बच्चों की कार्बन मोनोऑक्साइड कैसा होता है? पॉइजनस नेचर का होता है। पॉइजनस क्यों होता है? Because इसकी एबिलिटी होती है कि वो हीमोग्लोबिन के साथ क्या हो जाता है? कंबाइन हो जाता है बच्चों। किसके साथ? हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन हो जाता है और क्या बनाता है? एक कॉम्प्लेक्स बना देता है, which is about 300 times more stable than oxygen hemoglobin complex, जो कि ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन कॉम्प्लेक्स से 300 गुना ज्यादा स्टेबल होता है। This prevents haemoglobin in the red blood cell from carrying oxygen. और ये क्या करता है? Carbon monoxide red blood cell जो हमारी हीमोग्लोबिन को कंटेन करती है, उसको कैरी करती है, उसको कैरी करने से रोकता है। और क्या हो जाता है बच्चों? And the body ultimately resulting in death. और उसमें क्या हो जाता है? बॉडी के अंदर अगर हीमोग्लोबिन के अंदर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता है तो उस पर्सन की क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है बच्चों। तो ये बात थी बच्चों कार्बन मोनोऑक्साइड की। अब मैं बात करता हूं बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड की। किसकी? कार्बन डाइऑक्साइड की बात करता हूं मैं बच्चों। It is prepared by complete combustion of carbon and carbon containing fuel in excess of air. क्या बोला मैंने बच्चों? अगर इनकम्प्लीट कंबशन कराया हमने तो क्या मिला था हमारे पास? कार्बन मोनोऑक्साइड मिला था। बट अगर मैं कंप्लीट कंबशन करवा देता हूं कार्बन का तो मुझे क्या मिलेगा बच्चों? मुझे CO2 मिलता है, या फिर मैं कह दूं कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है। फॉर एग्जांपल अगर कार्बन की रिएक्शन O2 के साथ कराऊं और कंप्लीट कंबशन कर दें तो CO2 gas का फॉर्मेशन होता हुआ दिख जाएगा बच्चों मुझसे। बच्चों बात क्लियर है? और अगर इसी तरह मैं CH4 जो मेरा मीथेन होता है उसको अगर मैं ऑक्सीजन के साथ कंबशन करता हूं तो मुझे क्या मिलता है? तो भी मुझे बच्चों CO2 gas वहां से बाहर निकलते हुए दिख जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होता हुआ दिखता है और दो मॉलिक्यूल वाटर के बाहर निकलते हुए दिखते हैं। बात क्लियर है बच्चों? समझ में आ गई ये चीज? अगर मैं बात करूं लेबोरेटरी मेथड की कि लेबोरेटरी में CO2 को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, तो उसे प्रिपेयर किया जाता है बच्चों कैल्शियम कार्बोनेट की रिएक्शन अगर डाइल्यूट HCl के साथ करा दें तो वहां हमें कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिखता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट की रिएक्शन अगर मैं HCl के साथ करा दूं, एक्वस HCl के साथ करा दूं, तो मुझे CaCl2 एक सॉल्ट फॉर्म होता हुआ दिखेगा, एक कार्बन डाइऑक्साइड गैस फॉर्म में बाहर निकल जाएगी और वाटर का फॉर्मेशन होता हुआ दिखेगा बच्चों। बात क्लियर है कि हम उसको लेबोरेटरी मेथड में कैसे फॉर्म कर सकते हैं। अगर मैं प्रॉपर्टीज की बात करूं, फिजिकल स्टेट की बात करूं, तो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड भी एक कलरलेस गैस होती है बच्चों और एक ऑडियोरलेस गैस होती है। कैसी होती है? ऑडियोरलेस गैस होती है और लेस सॉल्युबल होती है। किसके अंदर? वाटर के अंदर लेस सॉल्युबल होती है बच्चों। बात क्लियर है यहां तक कि क्या फिजिकल स्टेट होती है कार्बन डाइऑक्साइड की।
Carbon dioxide which is normally present to the extent of approximately 0.03% in the atmosphere. Carbon dioxide normally केवल और केवल 0.03% ही प्रेजेंट होती है एटमॉस्फेयर के अंदर। बात क्लियर है? And this is removed from atmosphere by the process of photosynthesis. और फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड को खत्म किया जाता है। कैसे खत्म किया जाता है? It is a process by green plants convert atmospheric CO2 into carbohydrate such as glucose. ये प्रोसेस किसके द्वारा होती है बच्चों? जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं हमारे, वो क्या करते हैं? एटमॉस्फेयर में से CO2 लेते हैं और क्या करते हैं, उसको कार्बोहाइड्रेट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, जैसे ग्लूकोज हो गया, इन सब के अंदर क्या कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं। अगर मैं रिएक्शन करूं फोटोसिंथेटिक रिएक्शन की, तो वो रिएक्शन कैसी होगी? सिक्स CO2 की रिएक्शन अगर ट्वेल्व एच टू के साथ करवा दे बच्चों, छह मॉलिक्यूल कार्बन डाइऑक्साइड के लेते हैं और बारह मॉलिक्यूल अगर वाटर मॉलिक्यूल ले ले हम, तो क्या फॉर्म हो जाएगा? ग्लूकोज फॉर्म हो जाएगा, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? C six H twelve O six. और छह मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के बाहर निकल जाते हैं और छह मॉलिक्यूल ही वाटर के बाहर निकल जाते हैं। तो ये क्या है बच्चों, हमारी एक फोटोसिंथेसिस की केमिकल इक्वेशन है। बात क्लियर है बच्चों? By this process plant make food for themselves as well as for animals and human being. इस फोटोसिंथेसिस प्रोसेस की वजह से प्लांट्स खुद का भोजन बनाते हैं, खुद का खाना बनाते हैं, एनिमल्स का खाना बनाते हैं, या फिर मैं कह दूं ह्यूमन बीइंग का क्या बनाते हैं, खाना बनाते हैं। बात क्लियर है? Unlike CO it is not poisonous. जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड मेरा पॉइजनस गैस थी, बट कार्बन डाइऑक्साइड मेरी पॉइजनस गैस नहीं है बच्चों। बात क्लियर है? But the increase in combustion of fossil fuels and decomposition of limestone for cement manufacture in recent years seems to increase the CO2 content of the atmosphere. क्या बोला मैंने बच्चों? जैसे जैसे हम फॉसिल फ्यूल्स को बहुत ज्यादा बर्न कर रहे हैं, उनको कंबशन करा रहे हैं उनका, तो वो और, और लाइम स्टोन का हम क्या कर रहे हैं, डिकम्पोजिशन कर रहे हैं सीमेंट मैन्युफैक्चर के लिए, तो वहां से CO2 का कंटेंट एटमॉस्फेयर के अंदर क्या हो रहा है, बढ़ता चला जा रहा है बच्चों। और अगर CO2 का कंटेंट बढ़ता चला जा रहा है तो क्या हो रहा है, this may lead to increase in green house effect. और उसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट के अंदर क्या हो रहा है, बहुत असर हो रहा है बच्चों। बात क्लियर है? So it raise the temperature of the atmosphere which might have serious consequence, जिसकी वजह से वो टेम्परेचर को इंक्रीज कर देता है बच्चों एटमॉस्फेयर का, और टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से उसके बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं बच्चों। बात क्लियर है? So if we talk about solid CO2, then solid CO2 is also known as dry ice. क्या बोला मैंने बच्चों? जो सॉलिड CO2 होती है उसको ड्राई आइस भी कहा जाता है बच्चों। अब मैं बात करता हूं ड्राई यूजेस ऑफ किसकी बच्चों, यूजेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड की बात करता हूं मैं बच्चों। तो जो हमारी सॉलिड CO2, CO2 होती है, या मैं बात करूं ड्राई आइस जो होती है, वो रेफ्रिजरेंट की तरह यूज की जाती है for ice cream and frozen food के लिए बच्चों। किसके लिए? आइसक्रीम और फ्रोजन फूड के लिए बच्चों। यहां बच्चों एक बात ध्यान रखनी है हमें, कभी-कभी हमें क्या किया जाता है बच्चों, एग्जाम में कैसे खेला जाता है, देखिए सॉलिड CO2 ना लिख के CO2 के ब्रैकेट में गलती से जी लिख दिया जाता है, मतलब गैस फॉर्म लिख दी जाती है, और हमसे पूछा जाता है क्या उसका यूज आइसक्रीम और फ्रोजन फूड के लिए किया जाता है क्या, तो वहाँ हमें बच्चों उसको टिक नहीं करना है, क्योंकि ड्राई आइस मतलब सॉलिड CO2 होनी चाहिए। मतलब अगर CO2 के ब्रैकेट में S लिखा हुआ होगा तो ही हम बोलेंगे कि भाई इसका यूज किया जाता है रेफ्रिजरेंट के रूप में। बात क्लियर है। अगर मैं बात करूं गैसियस CO2 की, तो it is extensively use to carbonate soft drink. ये किसमें यूज की जाती है बच्चों? जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होती है हमारी, उसके अंदर यूज की जाती है गैसियस CO2 के अंदर। बात क्लियर है। Being heavy and non supporter of combustion, it is used as fire extinguisher. ये बच्चों क्या होती है? एक हैवी होती है, नॉन सपोर्टर ऑफ कंबशन होती है, तो इसको फायर एक्सटिंग्विशर के अंदर भी क्या किया जाता है? यूज किया जाता है बच्चों। बात क्लियर है बच्चों पूरी? कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है। अब मैं बात करता हूं बच्चों स्ट्रक्चर ऑफ CO2 की, कि CO2 की स्ट्रक्चर क्या होती होगी उसके बारे में बात करते हैं। In CO2 molecule, carbon atom undergoes sp hybridization and oxygen is sp2 hybridized. CO2 molecule के अंदर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कार्बन और ऑक्सीजन दोनों मेरे कैसे होते हैं? sp2 hybridized होते हैं बच्चों। कैसे होते हैं? sp2 hybridized होते हैं। Two sp hybridized orbital of carbon atom overlap with two hybridized p orbital of oxygen atom to make two sigma bond. जो sp hybridized मेरा कार्बन एटम है और sp2 hybridized मेरा जो ऑक्सीजन एटम है, उनके बीच में क्या होती है बच्चों? एक ओवरलैपिंग होती है। किसके बीच में? sp hybridized orbital of carbon और p orbital of oxygen के बीच में एक ओवरलैपिंग होती है और दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं बच्चों। बात क्लियर है। While the two unhybridized orbital of carbon atom are involved in p pi p pi bonding with oxygen atom, जबकि जो दो अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है मेरे पास, किसके पास? कार्बन के पास, वो क्या करते हैं? P pi P pi bonding करते हैं ऑक्सीजन एटम के साथ और पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। बात क्लियर है। This result in linear shape of carbon dioxide. और वो किसके अंदर रिजल्ट करते हैं? वो रिजल्ट देते हैं हमें कि कार्बन डाइऑक्साइड एक लीनियर स्ट्रक्चर होती है। बात क्लियर है। और अगर मैं बात करूं बच्चों किसकी? बॉन्ड लेंथ की, बच्चों किसकी बात करूं? अगर मैं बात करता हूं बॉन्ड लेंथ की किसके अंदर? कार्बन और ऑक्सीजन के अंदर बॉन्ड लेंथ की बात करता हूं तो वो कितनी होती है? वो होती है मेरी वन हंड्रेड फिफ्टीन पिकोमीटर। बात क्लियर है बच्चों। और कार्बन डाइऑक्साइड मेरा जो होता है बच्चों, उसके अंदर डाइपोल मोमेंट नहीं होता है बच्चों। That means वो कैसा होता है मेरा? वो मेरा नॉन पोलर मॉलिक्यूल होता है। बात क्लियर है बच्चों यहाँ तक? तो ये सब था बच्चों हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड हमने कार्बन के पढ़ लिए हैं। बात क्लियर है। सो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.